दोस्तों, जहाँ एक तरफ मोदी जी विपक्ष को जड़ से खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर विपक्ष इस बार अपनी जान की बाजी लगाते हुए दिख रहा है। लेकिन क्योंकि अभी आप कह सकते हैं कि उनका कुछ चल नहीं पा रहा है, इसलिए वो अभी अपना ज्यादा हाथ पैर भी नहीं मार पा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में जो घोषणा की है, उसमें दोस्तों एक एक घोषणा में जनता का दर्द, जनता का गुस्सा झलक रहा है। उनकी एक एक घोषणा ने बीजेपी को ललकारते हुए नजर आ रही है। दोस्तों, इस वीडियो में देशनीति आपको बताएगा कि वो ऐसे कौन-कौन से पॉइंट्स कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र से घोषित किए हैं जो बीजेपी की नींव को हिला के रख सकता है। नमस्कार, स्वागत है आपका देशनीति में।
देश नीति केवल सच्ची और पक्की खबरें।
लोकसभा चुनाव के तहत कांग्रेस पार्टी ने शुक्रवार को न्याय पत्र के नाम से घोषणा पत्र जारी किया। इस दौरान राहुल गांधी, सोनिया गांधी, कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और पार्टी के महासचिव के सी वेणुगोपाल मौजूद रहे। कांग्रेस ने इस बार की घोषणा पत्र में 25 तरह की गारंटी दी है। कांग्रेस के अनुसार घोषणा पत्र में पार्टी के 5 न्याय, हिस्सेदारी न्याय, किसान न्याय, नारी न्याय, श्रमिक न्याय और युवा न्याय को शामिल किया है। दोस्तों, कांग्रेस ने इस बात पर खास ध्यान दिया है कि इस बार की बीजेपी किस योजना और किन-किन चीजों में भारत की जनता के गुस्से का शिकार बनी है। जैसे किसानों को एमएसपी देना, बेरोजगारी, गरीबी, अभी जिन जिन चीजों पे जो है आंदोलन चल रहा है देश में, उस पर खासकर कांग्रेस ने ध्यान दिया है। आरक्षण जैसे मुद्दों को खास कांग्रेस ने उठाया है। कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में 5 तरह के न्याय का जिक्र किया है। न्यूनतम मजदूरी चार सौ रुपए, 40 लाख सरकारी नौकरियाँ, गरीब महिलाओं को 1 लाख की मदद, ट्रेनिंग के लिए 1 लाख की मदद, शहरी रोजगार गारंटी स्कीम लाने का वादा भी किया है। पार्टी ने कहा है कि अगर वह सत्ता में आती है तो पार्टी जातियों और उपजातियों और उनकी सामाजिक आर्थिक स्थितियों की पहचान करने के लिए देशव्यापी जाति जनगणना करवाएगी। कांग्रेस ने कहा कि आंकड़ों के आधार पर वह उन जातियों के लिए एजेंडे को मजबूत करेगी जिन्हें सकारात्मक कार्यवाही की जरूरत है। कांग्रेस जाति जनगणना करवाएगी, आरक्षण पर 50% कैप हटवाएगी। कांग्रेस ने कहा दोस्तों कि पार्टी अल्पसंख्यकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करेगी और उन्हें बरकरार रखेगी। जैसा कि आप जानते हैं बीजेपी जो है वो कहीं ना कहीं जो समाज का एक अल्पसंख्यक पार्ट है, जो एक धर्म है, उससे खासकर थोड़ा सा चिढ़ती है, उसको लेकर कांग्रेस ने अच्छा खासा उन पर अटैक किया है। मौलाना आजाद छात्रवृत्ति फिर से लागू किया जाएगा उनके हिसाब से, अल्पसंख्यकों को आसान ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। कांग्रेस युवाओं के लिए पहले नौकरी पक्की की व्यवस्था करेगी, 30 लाख सरकारी नौकरियाँ दी जाएगी, पेपर लीक रोकने के लिए सख्त कानून बनाया जाएगा। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं बेरोजगारी इस सरकार में सबसे ज्यादा उच्च लेवल पे है और वहीं पर सरकारी पद जो हैं काफ़ी सारे खाली हैं, लेकिन उसके बावजूद बेरोजगारी बरकरार है। तो उसको मद्देनजर रखते हुए कांग्रेस ने इस बात को खासकर उठाया है। वहीं पर पेपर लीक भी हो जाता है। पेपर लीक के लिए सख्त कानून तो हालाँकि बन गए हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है पेपर लीक का किस्सा अभी भी बरकरार है। वहीं कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में आगे कहा कि कांग्रेस पार्टी निजता के अधिकार का हनन करने वाले हर कानून को समाप्त करेगी। कांग्रेस एक राष्ट्र, एक चुनाव के विचार के खिलाफ है। कांग्रेस मानहानि के जुर्म का अपराध मुक्त करेगी। कांग्रेस एमएसपी गारंटी देगी। किसानों की बड़ी मांग रही है। किसानों ने भी सात सौ सात सौ से ज़्यादा किसान पिछले किसान आंदोलन में मर गए थे और इस बार तो किस तरीके से किसानों पर हमला किया गया, आतंकी हमला किया गया, हम सभी ने देखा। उसी पर इस बार कांग्रेस ने बीजेपी पार्टी को अटैक करते हुए इस गारंटी को रखा है। वहीं श्रमिक न्याय मनरेगा में भी न्यूनतम मजदूरी 400 दिया जाएगा। कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने बताया कि कांग्रेस गरीब परिवार की महिला को एक लाख रुपए सालाना महालक्ष्मी योजना के नाम से देगी। संसद में महिलाओं के लिए आरक्षण तुरंत लागू करेंगे। कांग्रेस पार्टी 2025 से सरकारी नौकरियों में आधा हिस्सा महिलाओं के लिए आरक्षित करेगी। दोस्तों, मैं बता दूँ कि बीजेपी ने ऑलरेडी जो है कुछ परसेंटेज का जो है महिलाओं के लिए आरक्षण तो उन्होंने घोषित कर दिया था, लेकिन वो अभी तक लागू नहीं हुआ है। और इनके हिसाब से यानी महिलाओं के लिए पचास फ़ीसदी आरक्षण होगा। वहीं दोस्तों, प्रियंका गांधी ने भी जनता को संबोधित कर इस चुनाव को लड़ने के कुछ निर्देश दिए हैं, आप खुद सुन लीजिए।
मैं सिर्फ एक आग्रह करना चाहती हूं अपने कार्यकर्ता भाई बहनों से और खास तौर से इस देश की जनता से, इस देश के एक एक नागरिक से ये मेरा आग्रह है, इस चुनाव को आप अपने मुद्दों पर लड़वाइए। जो आपके जीवन का अनुभव है वही सत्य है, वही सच्चाई है।
दोस्तों, वैसे तो देश में महापर्व लगभग शुरू हो चुका है, दो हफ़्ते ही बचे हैं और कांग्रेस पार्टी के अकाउंट सील्ड हैं, जो कि देश का सबसे बड़ा विपक्षी पार्टी है और आम आदमी पार्टी की बड़ी शख्सियत अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया जेल के सराखों के पीछे हैं। वहीं कांग्रेस के इस घोषणा पत्र पे मोदी जी ने भी अपनी भाषण में कुछ टिप्पणी की है, आप सुनिए।
जिस तरह का घोषणा पत्र जारी किया है उससे साबित हो गया है कि आज की कांग्रेस आज के भारत की आशाओं, आकांक्षाओं से पूरी तरह कट चुकी है। कांग्रेस के घोषणा पत्र में वही सोच झलकती है जो सोच आजादी के आंदोलन के समय मुस्लिम लीग में थी।
इनके घोषणा पत्र ने दोस्तों मोदी जी को कहीं ना कहीं इतना झंझोर दिया है कि वो इनकी तुलना आजादी के समय के मुस्लिम लीग से करने लग गए। क्या लगता है दोस्तों, इस बार घोषणा पत्र से जो कांग्रेस ने ये जो घोषणा पत्र घोषित किया है उससे अपने हक में इस बार जनता को कर पाएगी? क्या मोदी जी का ये भाषण उनके डर को दिखलाता है? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देश नीति को सब्सक्राइब करें, Facebook और Instagram पे फॉलो करें, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि हम आप तक ऐसी खबरें और पहुंचा सकें। हमें YouTube पे thanks option के माध्यम से सपोर्ट करें, चैनल से जुड़ें और ऐसी तमाम खबरों को देखने के लिए देश नीति को देखते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए दोस्तों। आए हैं कहीं, जाएंगे कहीं, लेकिन देश के लिए जीना है और हम जी के दिखलाएंगे यहीं। तो आ जाएं, तूफान कहीं कश्ती पार करके आएंगे। लोकतंत्र को जिंदा रखने के लिए हम देश में एक बार फिर आजादी का वो जज्बा लेकर आएंगे। धन्यवाद।